Mumbai cruise drugs party case में आर्यन खान की जमानत पर कोर्ट में दो दिन तक जिरह चली है, लेकिन फैसला अभी तक नहीं आया है। अब आज तीसरे दिन मुंबई के सेशंस कोर्ट में फिर से आर्यन खान की जमानत पर सुनवाई है।
सवाल है, क्या आज आर्यन की जमानत पर जिरह पूरी हो पाएगी? और अगर जिरह पूरी हो गई तो क्या आज आर्यन को जमानत मिलेगी? वो अपने परिवार के पास क्या जा सकेंगे? आज ये बड़ा सवाल है। बड़ा सवाल इसलिए भी क्योंकि बुधवार को जमानत पर बहस के दौरान सेशंस कोर्ट में NCB के वकील ने आर्यन खान पर इंटरनेशनल ड्रग ट्रैफिकिंग के गंभीर आरोप लगा दिए। NCB ने अपने जवाब में कोर्ट को बताया कि जांच में जो अब तक सुराग मिले हैं उसके मुताबिक Aryan Khan Drugs नेटवर्क का हिस्सा लग रहा है। NCB ने कोर्ट से कहा कि जांच के बीच अगर आर्यन खान और दूसरे आरोपियों को जमानत दी जाती है तो सबूतों से छेड़छाड़ की जा सकती है। इस पर आर्यन के वकील अमित देसाई ने जोरदार आपत्ति दर्ज की। अमित देसाई ने कहा, अज्ञात व्हाट्सएप चैट के आधार पर आर्यन खान पर इतना बड़ा आरोप लगाना उसके साथ नाइंसाफी है। वो नौजवान है और उसे काफी सजा मिल चुकी है। मामले की और मामले को और बदतर बनाने से कोर्ट को बचना चाहिए।
आर्यन की बेल का विरोध करते हुए NCB ने कहा कि उसे जवाब के लिए वक्त चाहिए। बुधवार को NCB ने वो जवाब दाखिल किया जिसके मुताबिक ड्रग्स केस में आर्यन आरोपी नंबर वन है। NCB का कहना है कि आर्यन विदेशी ड्रग्स डीलर्स के संपर्क में था। इंटरनेशनल ड्रग्स नेटवर्क से आर्यन के कनेक्शन को देखते हुए विदेशी ड्रग्स ट्रांजैक्शन की जांच जारी है। इसके साथ ही आर्यन ड्रग्स नेटवर्क की साजिश में भी शामिल था। NCB के मुताबिक उसे ड्रग्स की खरीद और सप्लाई में रोल होने के सुराग मिले हैं। आर्यन अरबाज और उसके सोर्सेज से ड्रग्स लेता था। क्रूज पर जाने का भी आर्यन अरबाज का एक खास मकसद था। आर्यन का direct drug supplier Achit Kumar है, जिसे दो दशमलव छह ग्राम गांजे के साथ गिरफ्तार किया गया था।
NCB ने कोर्ट में आर्यन के खिलाफ जो आरोप लगाए उसका जवाब आर्यन के वकील ने भी दिया। बचाव में आर्यन के वकील ने कहा कि आर्यन के पास से कोई ड्रग्स की बरामदगी नहीं हुई है। NCB ने खुद माना है कि आर्यन के पास ड्रग्स नहीं थी। NCB ने दावा किया है कि आर्यन ड्रग्स लेता है, लेकिन अदालत ये भी जानती है कि कस्टडी में इस तरह के बयान कैसे लिए जाते हैं। बचाव पक्ष के वकील ने कहा कि व्हाट्सएप चैट के आधार पर आर्यन को उलझाने की कोशिश की जा रही है। रिकवरी की गई ड्रग्स से आर्यन का कोई संबंध नहीं है। बचाव पक्ष के वकील ने हैरानी जताई कि पार्टी में आर्यन को बुलाने वाला अब तक गिरफ्तार नहीं हुआ है। प्रतीक गाबा ने आर्यन खान को क्रूज की पार्टी में बुलाया था। आर्यन को क्रूज पर पार्टी का न्योता मिला था। उसने खुद टिकट नहीं खरीदी थी। आर्यन अपने दोस्त अरबाज मर्चेंट के साथ क्रूज पार्टी में पहुंचा था। अरबाज ने आर्यन के साथ पहले ड्रग्स लेने की बात कही है। अरबाज के पास से NCB ने 6 ग्राम चरस बरामद की है। क्रूज पार्टी के दौरान आर्यन खान के पास से NCB को कोई कैश नहीं मिला है। ऐसे में बिना पैसे आर्यन का ड्रग्स खरीदने का सवाल ही नहीं उठता है। मामले में पकड़े गए दूसरे आरोपियों से आर्यन का कोई संबंध नहीं है। अरबाज ने भी NCB से कहा है कि वो खुद के लिए चरस लेकर आया था, ड्रग्स नहीं मिला, फिर भी आर्यन की पहले गिरफ्तारी हुई।
जिसके पास ड्रग्स मिला उसे बाद में अरेस्ट किया गया।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।